तो हम आपसे बात करेंगे तो जामिया मेलिया का जैसे आप लोग सब कमेंट करके पूछेते हैं मैं रिजल्ट कब आएगा तो बहुती खुसकरी है आप लोगों के लिए 36 courses का result जामिया ने डिकलेयर कर दिया है just because of first week of August में आपकी classes start हो जाएंगी तो जुलाई अभी start हो चुका है तो इसलिए अभी जामिया मेलिया इसलामिया ने आपके 36 course का result डिकलेयर किया है तो मैं सारे courses का result आपको नहीं दिखा पाऊंगी बट में आपको course code एंड आपके course बता दूगी कि वो कौन कौन से courses है जिनका result आ चुका है और आपको जो चेक करना है अपना result जामिया मेलिया असलामिया जो जो भी आपका course होगा वह आपना पर टाइप कर लोगे जैसा कि थोड़ी दिर पहले भी मैंने आपका result आया था तो वह मैंने आपको उपता आया था था बी 38 करके score था इसी तरह के से मैं इसी तरह के से आपको बता दूँ हैं यह आपर जो भी आपके score होंगे मेरे से पूछ सकते हैं मैं कोशिश करूँ जैसे ही मुझको टाइम मिलेगा आपका रिपलाई करनेगी ठीक है और आपसे एक गुजारिश तो हमेशे ही रहती है चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि आपके लिए बहुत है रप्रूश चैनल है और अभी आपको कॉर्स कोड में आपको मेंशन कर दूए और जो मेरे चैनल पर कमिनेटी है महाँ पर भी पोस्ट कर दूए जिन दिन कोर्स का आपका रिज़ल्ड डिकलेयर हुआ है तो यहां से करते हैं हम इस्टार्ड तो आप देख सकते हैं तो यहां से आप देखिएगा को स्टे आमिक स्टेडीज का M06, M.A. हिस्ट्री का आपका M25 कोड है आपका M.C. फिजिक्स का भी आपका क्लियर हो गया है रिजल्ट M27, M.C. मैथमेटिक्स विद कम्प्यूटर एंड साइंस M28, M.C. बायो इंफोर्मेटिक्स M29, M.C. बायो साइंस का भी क्लियर हो गया है M30, M.C. बायो केमिस्ट्री, M31, M.C. बायो टेक्नोरोजी, M33, M.A. M.C. मैथमेटिक्स का भी M34, M.A. M.C. जोगरफी, M35, M.A. M.C. डवलोमेट एक्स्टेशन नेक्स्ट आपका है M38, M.C. बायो फिजिक्स नेक्स्ट आपका होटीन जो है M.T.E.C. इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम मैनेजमेंट का भी आपका क्लियर कर दिया गया है नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करूँ M47, M.T.E.C. Control and Instrumentation System का भी आपका क्लियर कर दिया गया है M49, M.T.E.C. Earthquake Engineering का भी आपका डिकलियर हो गया है M50, M.T.E.C. Nanotechnology, M51, M.T.E.C. Computer Engineering, M54, M.C.A. M61, M.A. Gender Studies, M63, M.A. Social Exclusion and Inclusion Policy M64, M.A. International Studies, Arab Islamic Studies तो यह आपके 22 पॉर्सिस हैं जिनका मैंने आपको बताया कि इनिन पॉर्सिस का आपका रिजल्स डिकलेर हो चुका है तो यहाँ पर जाकर आप पता ही है आपको कैसे चेक करना है अपना रिजल्स और अगर किसी को प्रोब्लम है इस स्पैसिफिक किसी कोर्स में तो मैं उसके लिए आपके लिए वीडियो अप्लोड गर दूग रही है क्लियर तो नेक्स देखते हैं आपका जो आपका नेक्स्ट कोर्स है वो आपका है अगर मैं आपसे बात करूँ अंडर ग्रेजवेट कोर्स में आपका किन किन कोर्स है क्लियर के जोडियर के रहा है विए च्वेचन नेक्स का पनर दूग है की दूग भीजवेशन कोर्स देखतそうुप है फर्स्ट आपका BPT का क्या गया है, Bachelor of Physiotherapy, B33 Course Code है आपका, BA Owners Islamic Studies का क्या गया है, B38 A आपका, BA Owners Mass Media Hindi का क्या गया है, B54 है आपका, BSc Owners Mathematics का, आपका, B63 है आपका, तो यह आपका, BSc Science का है, B14 है आपका, B.Tec का, और next मैं अगर आपसे बात करो, PG Diploma, यानि कि आपका, Post Graduate Diploma Courses की, तो इनके आपके, तीन चीज़, किलियर के गए हैं, जो कि आपका, Course Code है, G03, PG Diploma in Urdu Mass Media, G06, PG Diploma in Journalism Hindi, G7, PG Diploma in English Hindi Translation, तो यह आपके, Courses थे, 27 is your Master Courses, and 6 is your Graduate Courses, and 3 is your Post Graduate Courses, and 3 is your Post Graduate Courses, डिपलोमा, तो यह आपके, Courses हो गए हैं, और आपकी, Classes भी, Hopefully, 1st week of August, से start, schedule आचुका है, तो इस start हो ही जाएंगी, तो जल्दी से आप अपना, आपने एडमेशन लीजिए, और जिन बच्चों का हुआ है, मेरी तरफ से,